हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Siddharth sir यूट्यूब पर। आज के जो हमारे क्वेश्चन होंगे वो 1 नवंबर की इम्पोर्टेंट करंट पर होंगे, जो आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पर नए आए हों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही में बेल आइकन को भी ऑन कर दें। यदि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर एवं लाइक करना भी ना भूलें। Thank you friend. चलते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त सी आई सी कौन नियुक्त हुए हैं? Option A Rajiv Kumar, option B Yashvardhan Sinha, option C Vikas Gupta, option D Aditya Rao. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Yashvardhan Sinha. तो दोस्तों भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त सी आई सी यशवर्धन सिन्हा बने हैं और फ्रेंड यशवर्धन कुमार सिन्हा बिमल जुल्का की जगह लेंगे। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में उत्तर रेलवे के नए महाप्रबंधक कौन बने हैं? Option A Ashutosh Gangal, option B Vikas Mahajan, option C Vikram Singh, option D Siddhant Sharma. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Ashutosh Gangal. तो दोस्तों आशुतोष गंगल उत्तर रेलवे के नए महाप्रबंधक बने हैं। और फ्रेंड बात हुई है उत्तर रेलवे की, तो उत्तर रेलवे की स्थापना 14 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में हुई थी। उत्तर रेलवे का मुख्यालय दिल्ली में स्थित है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में नोएडा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने सेक्टर 50 स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया है? Option A Bhagat Singh station, option B rainbow station, option C Atal station, option D Indira station. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number B rainbow station. तो दोस्तों नोएडा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने सेक्टर 50 स्टेशन का नाम बदलकर रेनबो स्टेशन कर दिया है। और friend Noida metro rail corporation ने सेक्टर 50 मेट्रो मेट्रो स्टेशन को ट्रांसजेंडर समुदाय को समर्पित कर दिया है। इस स्टेशन में अब रेनबो स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। चौथा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में बाय बाय कोरोना नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Option A doctor Pradeep Srivastava, option B Vikas Gupta, option C Priyanka Chopra, option D V Muraleedharan. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number A doctor Pradeep Srivastava. तो दोस्तों बाय बाय कोरोना नामक पुस्तक डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव द्वारा लिखी गई है। और फ्रेंड डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव सी एस आई आर और सी डी आर आई के रिसर्च इंस्टीट्यूट उत्तर प्रदेश के पूर्व वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं। और इस इस पुस्तक का विमोचन उत्तर प्रदेश की राज्यसभा आनंदीबेन पटेल ने किया है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। और दोस्तों मैं जितनी भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप सभी को दे रही हूँ वो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगी। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में विश्व बचत दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन ए उनतीस अक्टूबर, ऑप्शन बी तीस अक्टूबर, ऑप्शन सी इकतीस अक्टूबर, ऑप्शन डी अट्ठाईस अक्टूबर। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीस अक्टूबर। तो दोस्तों विश्व बचत दिवस तीस अक्टूबर को मनाया जाता है। और फ्रेंड विश्व बचत दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों को मुख्य रूप से पैसे बचाने के लिए शिक्षित कराना और देश की अर्थव्यवस्था और व्यक्तियों के लिए बचत के महत्व को बढ़ावा देना है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में डी एम आर सी ने किसके साथ मिलकर बहुउद्देशीय स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है? Option A S B I card, option B P N B card, option C H D F C card, option D A T M card. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number A S B I card. तो दोस्तों डी एम आर सी ने एस बी आई कार्ड के साथ मिलकर बहुउद्देशीय स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है। और friend Delhi metro rail corporation के सहयोग से एस बी आई कार्ड ने एक संपर्क सहित बहुउद्देशीय कार्ड को लॉन्च किया है, जो क्रेडिट क्रेडिट कार्ड और मेट्रो स्मार्ट कार्ड के रूप में कार्य करेगा। जब भी बैलेंस सौ रुपये से कम होगा तो वह अपने उपयोग उपयोगकर्ताओं को ऑटो टॉप अप सुविधा वाले स्मार्ट कार्ड के रूप में उपयोग करने में सक्षम करेगा। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। और फ्रेंड आप सभी को मेरा पढ़ाया हुआ और मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। सातवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में ग्रीन पहल के तहत एनटीपीसी ने जापान के वित्तीय संस्थान के साथ कितने जापानी येन ऋण मुद्रा का समझौता किया है? दोस्तों जापानी येन जापानी रुपया। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सत्तर अरब जापानी येन, ऑप्शन बी साठ अरब जापानी येन, ऑप्शन सी पचपन अरब जापानी येन, ऑप्शन डी पचास अरब जापानी येन। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पचास अरब जापानी येन। तो दोस्तों ग्रीन पहल के तहत एनटीपीसी के ने जापान के वित्तीय संस्थान के साथ पचास अरब जापानी येन ऋण के साथ समझौता किया है। और फ्रेंड एनटीपीसी भारत की सबसे बड़ी बिजली उत्पादन कंपनी है। इसकी स्थापना सात नवंबर उन्नीस पचहत्तर को हुई थी और इसका मुख्यालय दोस्तों नई दिल्ली में स्थित है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। आठवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा की जयंती कब मनाई गई है? ऑप्शन ए तीस अक्टूबर, ऑप्शन बी अट्ठाईस अक्टूबर, ऑप्शन सी उनतीस अक्टूबर, ऑप्शन डी सत्ताईस अक्टूबर। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तीस अक्टूबर। तो दोस्तों तीस अक्टूबर को डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा की जयंती मनाई गई है। और फ्रेंड होमी जहांगीर भाभा का जन्म 30 अक्टूबर 1909 को हुआ था और होमी जहांगीर भाभा भारत के महान परमाणु वैज्ञानिक थे। उन्होंने भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जनक भी कहा जाता है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। नौवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में जेटा तूफान में सबसे ज़्यादा किस देश को प्रभावित किया है? Option A Japan, option B चीन, option C Malaysia, option D America. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अमेरिका। तो दोस्तों जेटा तूफान ने सबसे ज़्यादा अमेरिका देश को प्रभावित किया है और फ्रेंड अमेरिका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। दसवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में रंजना काला को किस राज्य में प्रमुख वन संरक्षक नियुक्त किया गया है? Option A Uttarakhand, option B Manipur, option C Uttar Pradesh, option D Sikkim. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उत्तराखंड। तो दोस्तों रंजना काला को उत्तराखंड राज्य के में प्रमुख वन संरक्षक नियुक्त किया गया है और फ्रेंड रंजना काला जय राज का स्थान लेंगी। और फ्रेंड बात हुई है उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुई थी। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं, जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। और फ्रेंड उत्तराखंड के गवर्नर बेबी रानी मौर्य हैं। थैंक यू फ्रेंड, कल फिर मिलते हैं नई इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।